वेलकम बैए कैसे हो जनगर्णा करते वक्ते का धिकारी आता था और गिन के चला जाता था 2011 वाली जनगर्णा में जो लड़कियां पिठ्थू केला करती थी आज कल वो तूटा दिल और गहरी बिल लेके लड़कों को पेला करती है देखो मैं इस पर क्यों वीडियो बना रहा हूं मुझे नहीं पता साइद इसे ही मौसम कहते हैं जिस तरह गहू करते हैं न मार्च के मौसम में लाइन से सारे उसी तरह इसकी ले रहे हैं जितने भी रोज चरे हैं लाइन से सारे कमरे से बाहर निकलोगी तो लोगों के दिल भी देखने को मिलेंगे और देश के खुबसूरते भी आप कमरे में नाचोगी और एकदम से सीसे के सामने आ जाओगी तो भोशड़ी वाली देखने को मिलेंगे पता नहीं इंसान के बच्चे आजकल कौन सी बूटी खा रहे हैं ये टट्टे बनके अपने दुख में लटके रहते हैं इनकी जिन्दगी में इतना दुख है इतना दुख है जितना जहिला जा सकता है एक सरीर से कितना जहिला जा सकता है देखो यार अगर तुमारे खुद के दोचार दोस्त तुमारी गान माल लेते हैं तो प्लीज अपना रंडी रोना लेकि इंटरनेट पे मत आओ अरे दुनिया को तुमारे रंडी रोने से घंटा फरक नहीं बढ़ता उनकी जिंदगी में खुद इतने ही कि एक एक वीडियो को ददस करोड लोग एक साथ रिलेट करते हैं उन्हें लगता है कि हाई दया यह तो हमारी कहानी है मेरे खुद 36 रंडी रोने हैं अभी गिनाने बैठो तो मगर रंडी रोने is not a way of burning and living आपका खुस होना तो लाजमी है अब जिसके इंस्टाग्राम पे लगबग 7-8 लाग फॉलोवर हो स्पॉंसर्ट की लाइन लगी हो बोसडी का वो क्या जाने दुख क्या होता है दुख तो उससे पूछो जो पिछले 15 साल से एक ही फ्रम में गिस रहा हो और प्रमोशन का नमबर आए तो कुत्ता पालो बिल्ली पालो घर बढ़ा हो तो गेंडा पालो अपने जीवन में लवडे लगाने के लिए खरामी दोस्त भी पालो मगर गलत वहमी मत पालो लवडे एक प्यार नहीं है ये देड़ दो लाग होते नहीं है कि केप फुगगा पटा का चुर्चरिया इन भड़वों को पूरी दिवाली बनानी है उसके बाद हो गया स्ट्रगल बन गया सैलिबरिटी इतना छोटा पहले कभी नहीं हुआ होगा अरे जाओ यार तुने मुझे छोट दिया चल कोई बात नहीं लेकिन ये बन्दी वो भी रोई तेरे लिए मादर चोट तेरी तरी अवकात नहीं निकल लाउडा मोटिवेस्टनल जीवन में उतना ही जरूर है जितना इंस्टाग्राम पर इसका बद्भू मारता हूँ अकाउंट एक बार ये देखो रफ्तार भाईया जो साथ साल पहले अक्के जा चुके हैं अब ये आई हैं उसी को उठाके अपने अंदर डालके दुबारा आगने अज कल का प्यार यही है जनाब चले तो चांद तक नहीं तो फ्लैड तक अहां अरे किसे बता रही है मुझे पता है तुझे पता है ये जो वीडियो देख रहे हैं सबको पता है ये इंस्टाग्राम वाले पस जे सोचते हैं कुछ भी रियालिटी से रिलेटेड होता है और अगर हम वो किसी के मुझ से सुन ले ओहो हो ये तो एकदम सच बोल रही है इसकी वीडियो लाइक करो इसके पेज को फालो करो मतलब अभी एक किस साल की निब्बी हमें आज कल का प्यार समझाएगी मतलब कुछ भी और ये लाष्ट में सुवर जैसे सकल बनाने का रिवाद चल लाए क्या इन लड़कियों के मज़े हैं तुम्हारा पैदा होने का समय ठीक है अगर 10-20 साल पहले ये 10-20 साल बात पैदा हुए होती ना तो भुखमरी से मर जाते क्योंकि इस रंडा पे के पैसे ना तो पहले मिलते थे और ना फ्यूचर में मिलेंगे यही मौका है लपेट लो और एक तो ये स्पॉंसर इतने ये उसी के पीछे बागेंगे जिसके पीछे ट्रेंड भाग रहा है अरे एक लड़का और है देड़ दो साल से वीडियो बना रहा है वो आपको नहीं दिखता अब बात करते हैं कि इस पर रोस्ट क्यों बन रहा है मतलब ऐसे उपर तो कोई चिठी नहीं आए थी कि इसी पर रोस्ट बनाना है हमारे जो लक्से भहिया है और उनकी सलोनी दीदी पहले इनमें चुल उठे इनों ने बनाई फिर व्यूज गए फिर पार्ट टू बनाया फिर हमारे जैसे जो चिंदी चोर हैं मतलब छोटे वाले आप वो क्यों पीछे रहेंगे और अगर पीछे रहेंगे तो पीछे रह जाएंगे कैटे किरे की कमी नहीं इंटरनेट पे खट्टे मेठी चटपटे गुनगुनी लवाबदार हर तरह की वीडियो यहां पे कोई अपने महभूब को गालियां पहल रहा है तो कोई अपने महभूब के साथ कुस्ति खेल रहा है किसी की गाड़ी तूड गई तो किसी की निकल वाने तो मैंने आपनी लापली व्लॉग में कहा था कि अपनी दातों का व्लॉग बनाओंगी तो आज मेरे डंटेस की पास चेक पढ़ है और शाए डॉक्तर मेरे दाद भी निकालने वाले चार दाथ निकालने वाले तो अगर 32 में से 4 दाथ निकलेंगे तो कित्ते खतम पर यह जाएगी दूसरी जाएगी तीसरी आगी यह सिलसला यूँ चलता रहेगा आप भी जाए फिर आना और जाने से पहले वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कोई बाट अच्छा लगाओ तो नीचे कमेट कर देना हम कमेट में तुरंत एक्षन लेते हैं तुरंत एक्षन बाई